इसको लेकर आपकी तरफ से क्या एक्षाल लिया रहा है या विबाद बहुत ही सर्वनाक है मैंने सारी क्लिपिंग मैंने डीम को एस्पी को एडीम को साथ साथ एस्टीम को अडिशनल इस्पी को शीयों बंदिराय को मैंने सारी वीडियों भेदी है और उस वीडियों को अगर वो देखेंगे गहराय से तो उसमें दूर कगूत और पानी के पानी किलियर हो जाएगा कि कौन उबदरी है जो भी उपद्रों कर रहे थे लोग वो किसी विजाध्रम क्यों है जिन्होंने गलती की है उसको उसकी सदा मिलनी चाहिए क्योंकि आज इबराहीमपुर में बच्चे जो है भूखे हैं माए बहने तड़प रही हैं लोग घरों को छोड़ करके भाग गए हैं और सबसे में चीज कि जो थाना धज जिन्होंने आसंस दी भासा का इस्तमाल करत हुए जो पारावादार में जिस तरीके से भड़काओं भासर दिया है उनके भासर देने के बाद जिस प्रकार महौल खराब हुआ है जिस तरीके से आप देखिए कि धार्मी का स्थाल क्यों तोड़ फोड़ हुई है जिस प्रकार आप गौर कीजिए कि घरों को जलाया गय है जिस परकार घरों में लूट पाट हुई है जिस प्रसकार से गाड़ी जलाए गई है टेक्टर जला गया दुकानों के ताले तोड़े गए आखिर ये लोग कौन थे ये सुन्योजी साजिस थी हमें तो लगता है कि इसमें थाना धच बाकाइदा मिला हुआ हुआ है और स पानवा धच को ततकाल ततकाल उसको ट्रेमिनेट करें या उसको सस्पेंट करें और सक्से सक्क कारवाई करें जो बेगुनाह लोग को मुल्जिम बनाया जा रहा है गाउं के गाउं खाली हो रहे हैं उनके जारे कि दिहारी मजदूर है और उनको टार्गेट बनाया जा रह और मैं मांग करूंगा कि जो भी लोग दोसी हो वो किसी भी जाध्ध्रम के हो जिन्होंने इस सवली की सांध्योस्था वो खराब करने को कोशिश की है उनके उपर सक्से सक्कारवाई हो और इस मामले को यहीं नहीं रहेगा इस मामले को हम उत्तर परदेश की विधान सभा में मामनी राश्ट्री इधजी के अगवाई में नेता प्रत्पच के अगवाई में इस मामले को मजबूतिस उठाते हुए और सक्ष सक्ष जो भी अथकारी इसमें सनलित होगे उनके खलाप कारवाई होगी रासवाल में मामकाई कि यह है कि थानवा धच की लापरवाही का ही नतीजा है कि जो बड़े पैमाने पर और अभी तक मैं सरकार का ध्याना करशित कराता हूँ कि सरकार और डीजीपी महोदे इस मामले को गंभीरता से लेते हुए थानवा धच को ततकाल उसको ट्रेमनेट करे या उसको सस्पेंट करें और सक्से सक्क कारवाई करें जो बेगुनाह लोग को मुल्जिम बनाया जा रहा है गाउं के गाउं खाली हो रहे हैं उनके जारे की दिहारी मजदूर है और उनको टार्गेट बनाया जा रहा है हमने सारी क्लिपिंग है जी है और अभी मैं डीजी के हो जिन्हों नहीं सवली की सांद व्योस्था वो खराब करने को कोशिश की है उनके उपर सक्से सक्कारवाई हो और इस मामले को यहीं नहीं रहेगा इस मामले को हम उत्तर परदेश की विधान सभा में मानिराश्ट्री इद्धत जी के अगवाई में नेता प्रतपच की जिन लोगों ने आग घरों को आग के हवाले किया है जिन लोगों ने ट्रैक्टर को जलाया है जिन लोगों ने बहन बेटियों के इस्जत पर अटेक करने के कोशिश की है और जिन लोगों ने बुज़ुर्गों को मारा है और जिन लोगों ने धर्मस्थल को तोड़ने के क कोशिश की है उनके खिलाब सक से सक कारवाई हो और वो वीडियो देखा जाए हम यह नहीं कहते कि किस जाद्धर्म का मामला वो मेरे लिए सिर्फ मेरे लिए स्किर्फ राष्ट प्रेम ही वतन से मुपत ही मान अगर किसी आइंगे से किसी न दुबारा इस ओली विधान सभा के तरफ इस तरह के घ्रड़ काम करने के कोशिश करेगा वो चाहे हमारा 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 कित्रा भी खास होगा उसको हम लोग छोड़ें नहीं किसी कीमत पर और और प्रसासन के लोग होंगे और चाहे कहीं कि भाड़े के जो भाड़े के जुन करने के लिए अगर लाए जाए आपके चैनल के मादधम से कि निस्पच जाच हो अनिस्पच जाच करके और जो जिनके घल जलाए गए हैं उनके भी अप्रवाही से वहां पर महुल को बिगड़ा है जिनकी नापरवाही से वहां पर उपद्री उपद्रा हुआ है उनके खिलाब भी सक से कर सक से सक का कारवाई होनी चाहिए मैं आपकी चैनल से मांग करता हूँ और किसी कीमत पर मैं बैटूंग नहीं जब तक कि मैं गरीबों की लड़ाई